कहा जाता है कि झूठ को इतने फैला दो कि बिल्कुल वो सच की तरह दिखने लगे, लेकिन कहा जाता है कि पिछवाड़े से अखरोट तोड़ने की कोशिश और टीआरपी व्यूज पाने की चाहत ये सारे विष पिलाती है कि समाज में हीरो बनने के लिए और ख़ुद को साबित करने के लिए स्क्रिप्टेड वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ जाती है। दरअसल सच तक न्यूज़ के एक झूठे सिपाही हैं, नाम है स्वघोषित सन ऑफ बिहार मनीष कश्यप। कहने वाले कुछ लोग उन्हें बवासीर ऑफ बिहार तो कुछ लोग इन्हें चड्डी छाप पत्रकार कहते हैं। मनीष कश्यप के साथ आज जो कुछ हो रहा है वह एक दुस्वप्न सरीके फिल्मी कहानी है, इसलिए उनके पूरे घटनाक्रम को एक फिल्म के रूप में आपके सामने लाने का हमने फैसला किया है। इस फिल्म में जो है तिरस्कार है, अपमान है, तमाशा है, ट्रेजिडी है और बेशर्मी तो है ही। दरअसल सच तक और मनीष कश्यप का फर्जी खबर चलाने के बाद जो कार्रवाई हुई है, वह जो जगहसाई हुई है, वह एक साथ कई समस्याओं का लक्षण है। वह लक्षण जो भारत के टेलीविज़न पत्रकारिता और साथ में सोशल मीडिया के पत्रकारिता का नासूर बन चुकी है। समस्या नंबर एक, ये खुद को पत्रकार नहीं समझते और न ही पत्रकारिता करने फील्ड में जाते हैं। ये खुद को किसी सेलिब्रिटी की तरह मानते हैं और लिहाजा फील्ड में उसी तरह का बर्ताव भी करते हैं। मसलन अगर कोई व्यक्ति टेम्पू चला रहा होगा, अगर थोड़ी सी भी वो स्पीड खेद दिया और अगर साहब पीछे रहेंगे तो उसको रोक कर बिल्कुल ट्रैफिक इंचार्ज पुलिस की तरह ये उनसे पूछताछ करेंगे और वो नहीं मानेगा तो उसको थप्पड़ से मारेंगे भी और साथ में उसकी माँ बहन और साले ससुरा भी करेंगे। तो जान लीजिए इतने तेवर और के साथ पत्रकारिता नहीं हो सकती और पत्रकार सेलिब्रिटी नहीं होता। समस्या नंबर दो, ये जब किसी व्यक्ति से संपर्क करते हैं तो लोडेड लोशन के साथ, यानी पहले से ही तय की हुई मानसिकता के साथ कम संपर्क करते हैं। ये कभी भी खुले दिमाग से फील्ड में नहीं उतरते हैं। मसलन इनके सामने कोई मुसलमान रहेगा तो उसे नीचा दिखाने का मंसूबा इनके अंदर चलता रहता है। इतनी लोडेड मानसिकता के साथ पत्रकारिता नहीं हो सकती। समस्या नंबर तीन, सरकार का दुखछल्ला बन जाना या खुद को राज्य का शंभू सरगना मान लेना, मानो सरकार अपने बचाव का जीना इन्हीं साहब के ऊपर डाल रखा हो। दरअसल जब बिहार में एनडीए की सरकार थी, भाजपा की सरकार थी, तो ये साहब सिस्टम और इंजीनियर को दोष देते थे। लेकिन जब महागठबंधन की सरकार बन गई तो सीधे तौर पर नीतीश कुमार को छोड़कर तेजस्वी को ललकारते हैं कि अगर हम जेल में गए तो समझिए कि आपकी सरकार को 180 दिन में ही गिरा देंगे। और ये साहब tejashwiyadav से पर्सनल दुश्मनी निकालने लगते हैं। तो ये सोच सकते हैं कि ये किस तरह से पत्रकारिता करते हैं और ये किस बेस पर ये बोल सकते हैं कि tejashwiyadav की सरकार जो है 180 दिन में गिरा देंगे, जबकि बिहार में जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं और डिप्टी सीएम जो है tejashwiyadav हैं। तो फिर नीतीश कुमार को छोड़कर tejashwiyadav को कहना कहीं ना कहीं व्यक्तिगत और पर्सनल दुश्मनी निकालना हो गया। यही नहीं, ये साहब जब उत्तर प्रदेश में यूपी विधानसभा का चुनाव था तो ये साहब कुमारी बहन मायावती को हराने के लिए उनके पार्क में जाते हैं और कहते हैं कि हाथी का सूंड टूट गया है, यहाँ पर संगमरमर जो है जगह जगह टूट गया है और जिसमें हाथी का सूंड टूटा हो तो सरकार का ही बनाएगी। इसके अलावा ये साहब जो है सत्ता पर आसीन व्यक्ति योगी आदित्यनाथ पर कुछ टिप्पणी करने के बजाय और उनसे सवाल करने के बजाय मायावती के घर तक चले जाते हैं और उनके घर बादलपुर में जाकर उनके मकान को दिखाते हैं कि मायावती जो घर बनाई है वे जो है दलितों को हड़प कर बनाई है, जबकि दलित लोग उनसे खरीदी है मायावती। और वो खबर जो है जिस तरीके से रिप्रेजेंट की गई कि मायावती को किसी तरीके से हरा दिया जाए, और इस साहब की तनिक भी इच्छा नहीं हुई और तनिक भी हिम्मत नहीं किया कि जाकर जो है योगी आदित्यनाथ के गांव जाकर पूछे, लोगों से पूछे कि योगी मॉडल जो है उत्तर प्रदेश में किस तरीके से काम कर रहा है। लेकिन सरकार ने अपने बचाव का जिम्मा इन्हीं के ऊपर डाल रखा था और जिताने का भी जिम्मा रखा था कि आप हमारी मुखालफत करो और जो है दूसरे लोगों की जो है इतनी बुराई करो कि उनकी सरकार गिर जाए और हमारी इतनी बड़ाई करो जे कि हम जो है बिल्कुल जीत सके। और अंततोगत्वा हुआ, साहब की रणनीति काम की और मायावती पोछी टिप्पणी करके योगी आदित्यनाथ और अन्य लोगों के साथ साठगांठ से सरकार भी बन गई। लेकिन सच्चाई कुछ और ही है। ये साहब इस टाइप के व्यक्ति हैं कि इन पर न जाने कितने एफआईआर दर्ज हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है कि अब भी एफआईआर होगा तो सरकार को गिरा देंगे। समस्या नंबर चार, आप बिहार में कार्य संस्कृति के आधार पर दूसरे राज्य में बर्ताव नहीं कर सकते हैं। संभव हो कि बिहार में इसकी आदत पड़ चुकी हो, क्योंकि बिहार में न तो संस्थान ठीक से काम करते हैं और न नहीं कोई यहाँ रोकने टोकने वाला हो। और यही जो है साहब सोच कर जो है तमिलनाडु से वीडियो बना दिए कि तमिलनाडु में जो है बिहार के मजदूर और उत्तर प्रदेश के मजदूर जा रहे हैं तो उन्हें हिंदी बोलने पर जो है मारा पीटा जा रहा है। और जैसा कि इनके नाम के आगे लगा है सन ऑफ बिहार, खुद को सन ऑफ बिहार साबित करने के लिए साहब जो है स्क्रिप्टेड वीडियो बनाए कि इन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन तमिलनाडु में जो है समाजवाद की सरकार है, वहाँ पर स्टालिन की सरकार है और स्टालिन जो है पेरियार की विचारधारा पर चलते हैं, लेकिन स्टालिन की गवर्नमेंट जो ऐसी होने नहीं दी और अंततोगत्वा वीडियो की जांच करा दी। जब जांच करा दी तो साहब का पूरा का पूरा जो सिस्टम था, पूरा स्क्रिप्टेड वीडियो था, वो पकड़ में आया और आज साहब जो है भागे फिर रहे हैं और भागे फिर रहे हैं और न जाने कितनों जो है इन पर पूर्व में एफआईआर हो गए हैं। और इस बार जब एफआईआर हो गया है तो साहब कर रहे हैं कि tejashwiyadav की सरकार को जो है 180 दिन में गिरा देंगे। लेकिन सोचने वाली बात है दोस्तों, कि जिस व्यक्ति पर एफआईआर दर्ज हो, प्राथमिकी दर्ज हो, वो व्यक्ति जो है रोज़ लाइव आता हो और सत्ता में स्थापित व्यक्ति को कहता है कि आपकी सरकार को 180 दिन में गिरा देंगे, तो आपको क्या लगता है कि ये सिर्फ पत्रकार का ये लहज हो सकता है या पत्रकार का ही कोई शब्द हो सकता है? नहीं, पत्रकार की आड़ में छुपा मनीष कश्यप एक तरह का नवेला गुंडा है और इसके पीछे एक इंटरनल पावर है जो जिसे हम आरएसएस कह सकते हैं और, और बहुत सारे लोग हैं जो इंटरनल शक्ति के रूप में इस बंदे को सपोर्ट कर रहे हैं। इसलिए इसको कैसे देखते हैं comment करना भूलिए। और आप भी हमारे चैनल Jantantra Khabar पहली बार आए हैं तो Jantantra Khabar को सपोर्ट करने के लिए स्टार भेज सकते हैं। YouTube पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पेज को देख रहे हैं तो पेज पर फॉलो कर लीजिए वीडियो को। धन्यवाद।